So hello everyone, welcome back to website support दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि WordPress के अंदर customize का जो option मिलता है उस option के जरीए आप कौन-कौन से features को customize कर सकते हैं और उसके अंदर आपको कौन-कौन से customization के options मिलते हैं तो जैसे कि आपको अभी screen के उपर दिख रहा होगा यह एक complete website यहाँ पर बनके ready है इसके अंदर header भी है, footer भी है और सारे pages भी यहाँ पर ready हो चुके हैं अब दोस्तों customize feature के अंदर जो आपको options मिलते हैं उन options के जरीए आप अपने website के header को customize कर सकते हैं footer को customize कर सकते हैं अपनी header के अंदर, footer के अंदर menus को create कर सकते हैं आप साथी साथ इसके अंदर अपनी typography को configure कर सकते हैं कि आपको कौन से font चाहिए website के background colors को configure कर सकते हैं website के layout को configure कर सकते हैं साथी साथ अपनी website के अंदर अगर कोई आपने widgets वगरानी है जैसे कि sidebars वगरानी है तो side bar को आप यहां से configure कर सकते हैं यानि कि उसके अंदर design कर सकते हैं तो यह सारे customization के features मिलते हैं आपको सभी themes के customize के अंदर अब दोस्तों आपको लग रहा होगा कि customize theme के जरीए क्या हम अपनी website के pages वगरे को design कर सकते हैं तो आपको pages वगरे design करने के लिए customize feature के अंदर कोई भी option नहीं मिलता है हाँ अगर आप blogs create कर रहे हैं तो blogs के आप pages वगरे को design कर सकते हैं लेकिन अगर आप कोई business website या custom pages वगरे design करना चाहते हैं तो उसके लिए या तो आपको wordpress editor के use करनी होगी या another tools plugin जैसे के elementar, blogsy इस type के आपके plugins को use करनी होगी जिसके मदद से आप अपने website के pages वगरे को बिना coding के design कर पाएंगे तो चलिए आप जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं कि क्या क्या आपको customize के अंदर features मिलने वाले हैं दोस्तों जब आप अपने website के backend यानी WordPress admin panel के अंदर login करेंगे और अपनी website को access करेंगे तो उपर में आपको एक black bar यहां पे show करेगा यहां भी आपको option मिलता है customize का आप यहां customize के उपर भी क्लिक करके अपनी website के customize के अंदर जा सकते हैं यहां manually आपने dashboard के अंदर जानी है WordPress के यहां appearance में जाएंगे यहां customize का option आपको मिल जाता है यहां से भी आप अपनी customizer के अंदर इंटर कर सकते हैं तो जैसे कि हम यहां customize के उपर क्लिक करते हैं अब यहां left side में आपको बहुत सारे options देख रहा होंगे इसे हम WordPress website customizer कहते हैं यहां पर आपको जैसे की अपने website के colors को change करनी है यहां आपको colors and font का option मिलेगा यहां से आप अपने colors को change कर सकते हैं जैसे कि आपके site के background के color क्या रखनी है content के background color क्या रखनी है अब यह content background color अगर आपका blog है तो वहां पर यह effect करेगा लेकिन अगर आपका business website है तो जैसे कि यह अपने custom pages create किये हुए है तो इसके अंदर इसका कोई भी effect देखने को नहीं मिलेगा साथी साथ आप यहाँ title above content background यह जितने भी आपको यहाँ पे background colors के options मिलेंगे यह आपका main background का color हो जाएगा और यह आपके blog से लेटर जो भी articles होंगे उसके background या उसके content के color को यहाँ से आप configure कर सकते हैं अब दूस्तों यहाँ customize के अंदर जितने भी features आपको मिलते हैं यह आपको theme के according change होते हैं लेकिन जो आपको basics हमने बताए कि जैसे कि आपको header customize करनी हो, footer customize करनी हो, अपने fonts, colors वगरे को customize करनी हो, layout को customize करनी हो, menus create करनी हो, अपनी home page को setup करनी हो, या widgets वगरे लगानी हो, यह features आपको सभी theme के customizer के अंदर मिल जाता है इसके अलावा extra जो भी features मिलेंगे, वो depend करता है कि आप कौन सा theme यूज़ कर रहे हैं, free theme यूज़ कर रहे हैं, या premium theme यूज़ कर रहे हैं, अब जिसे कि fonts आपने change करनी हैं, तो यहाँ typographic अंदर आप जाएंगे, यहाँ typographic अंदर आप अपने fonts वगरे को change कर सकते हैं, जिसे क base font अभी यहाँ पर यह है, इसकी style यह हो गई, और इसकी size यह हो गई, आप यहाँ से इसको change कर पाएंगे, यहाँ h1, h3 से ले करके h6 तक के font को customize कर सकते हैं, साथी साथ आपको यहाँ पर title को customize करनी हो, breed comes, या आपको theme के according कुछ custom fonts भी मिलाते हैं, जिन्हें आप अपने website के यहाँ पर use कर सकते हैं, then back जाएंगे और यहाँ buttons जैसे कि इस theme के अंदर एक button का भी option दिया हुआ है, जो कि यह button है, इस button को आप यहाँ से manage कर सकते हैं, तो अभी हमारे site के उपर जो theme है, cadence का theme हम use कर रहे हैं, और cadence theme के अंदर यह सारे options दिया हुए हैं, अब जिसे कि आपने अपनी website की header customize करनी है, इसके अंदर जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, site title हो गए, menu bar हो यहाँ पर हो गया, और यहाँ पर एक call to action button है, तो यहाँ header को उपर आप जाएंगे, अब जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि तीन rows हैं और तीन rows के अंदर तीन columns य लगा हुआ है, जैसे कि आपको ऊपर में भी कोई यहाँ पर widgets लगानी हो, जैसे मालेजिये social media icons लगानी हो, या custom widgets आप लगाना चाहते हैं, HTML के codes लगाना चाहते हैं, तो आपने यहाँ प्लस के उपर क्लिक करनी है, जैसे कि हम यहाँ पर social icon लगाना चाहते हैं, अपनी navigation bar के उपर, तो यहाँ से हम चूज कर लेंगे social, जो theme आप यूज करेंगे उसी के according आपको widgets और settings भी मिलती हैं, हम यहाँ पर social ले लेते हैं, तो अब यहाँ पर social आ जाएगा, अब social के अंदर आपने customize करनी है, तो यहाँ settings के अंदर जाएंगे, और in pages के अंदर, यानि के social media के अ बगानी है, इस तरीके से आप अपने social media के अंदर links वगरे को यहाँ पर add कर पाएंगे, अब जैसे कि इसे आपने remove करनी है, तो यहाँ से simply आप इसको remove कर सकते हैं, यहाँ logo change करनी है, तो setting के अंदर जाएंगे, और यहाँ से logo आप change कर सकते हैं, logo आपने नहीं show करनी है, आप आपको side title and tagline show करनी है, तो आप यहाँ पर side title show कर सकते हैं, यहाँ पर tagline अभी हमने कोई fill नहीं किया हुआ है, इस वज़े से tagline नहीं show कर रहा है, इसके अंदर आपको यहाँ बहुत सारे styles भी मिल जाएंगे, आप यहाँ से styles भी choose कर सकते हैं, उसी तरीके से footer के navigation के अंदर आपने customization करनी है, तो footer के अंदर आपको आनी है, और इसी तरीके से आप यहाँ footer के अंदर भी customize कर पाएंगे, यहाँ भी आप अपने mouse crusher को ले जाएंगे, तो pencil का icon मिलेगा, जिस भी section के अंदर आपने widgets वगरा को edit करनी है, customize करनी है, आप यहाँ से edit कर सकते हैं, अब जिस अंदर यहाँ पर देख सकते हैं कि एक widget लगा हुआ है, जैसे कि यह 4 columns हो गया, अगर आपने 5 columns रखनी है, तो आप यहाँ पर select कर लेंगे, 5 columns, तो यह 5 columns हो जाएंगे, और यहाँ पर extra एक और आपको widget का option मिल जाएगा, प्लस के उपर आप किलिक करेंगे, और यहाँ से widget 6 या widget 5 आप ले सकते हैं और उसके अंदर आप features लगरा एड़ कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर प्लस के उपर किलिक करते हैं, और यहां से widget 5 ले ले लेते हैं, अब यहाँ widget 5 का अंदर आपने features को एड़ करनी होगी, कि आप यहाँ पर widget 5 का अंदर क्या रखना चाहते हैं, जैसे कि आपने form लगानी है तो आप यहाँ पर form लगा सकते हैं यह हो गया form और यहाँ से हम social को delete करना चाहते हैं तो इसे हम कर देंगे यहाँ से delete तो यहां पर एक contact form भी आप लगाना चाहें या इसके जैसे और भी कोई widget आप लगाना चाहें तो आप यहां पर लगा सकते हैं सभी column के अंदर इसके pencil को पर click करेंगे और वहां से जा करके आप इसे customize कर सकते हैं जैसे कि यह navigation menu है navigation menu के अंदर पहले आपने यहां पर title दे दिया अब यहां पर आपने उस menu को select करनी होगी जो menu आप यहां पर show करना चाहते हैं यहां पर show करने से पहले आपने menu create करनी होती है तो चलिए अब हम सेख लेते है कि किस तरीके से आपको कस्टमाइज के अंदर menu को create करनी होती है तौह हम यहां पर back जाएंगे यहां menu करना हम गये दिन यहां create new menu उसके ऊपर हमने क्लिक किया और यहां पर हम अपने मेन्यू का नाम देंगे यहां पर हम जिससे दे देते हैं product menu then next अब यहां पर आपने items add करनी है कि आप यहां पर कौन-कौन सी pages categories या tags को शो करना चाहते हैं तो यहां add item इसके उपर आपने क्लिक करनी है यहां से अगर आप pages को शो करना चाहते हैं आप यहां से pages को चूज कर सकते हैं आप यहां categories को शो करना चाहते हैं तो categories को चूज कर सकते हैं जैसे कि हम यहां पर categories को चूज कर लेते हैं ओके यह सारे categories हमने choose कर ली और pages वगरे भी आपने choose करनी है तो आप यहां से pages वगरे को भी choose कर सकते हैं देन हम अगेन आ जाएंगे इसके ओपर pencil को उपर click करेंगे और यहां से हम choose करेंगे उसको उससे पहले हमने यहां पर इससे पहले publish करनी होगी then हम इसको एक बार refresh करेंगे और यहाँ पर आपको product menu आप show करने लगा इसको हम choose कर लेंगे तो जो भी pages जो भी tags हमने अपनी menu के अंदर add की वो यहाँ पर show करने लगेगा तो इस तरीके से आप menus को create कर सकते हैं और उस menu को आपने चाहे footer में लगानी हो same process है आपने चाहे header में लगानी हो यहाँ भी आपको same process है pencil को पर आप click करेंगे यहाँ select menu के अंदर आप जाएंगे कौन सी menu आप यहाँ पर show करना चाहते हैं यहाँ से menu choose कर लेंगे जैसे कि हम यहाँ पर product menu choose कर लेते हैं तो product menu के अंदर जो भी pages जो भी tags होंगे वो यहाँ पर show करेंगे अब जैसे कि आपने website के layout को कैसे select करनी होती है उसे configure करनी होती है यहाँ layout को option आपको मिलेगा page के layout आपने क्या रखनी है तब यहाँ पर क्या है above content in content करेंगे इसके अंदर यह box हो जाएगा साथी साथ आप यहाँ पर title container width को यहाँ से manage कर सकते है pages के title को align कर सकते है आपको title के अंदर क्या-क्या show करनी है title, breed, coms, meta यह सारी चीज़ आप यहाँ से configure कर पाएंगे page के layout आप यहाँ पर narrow, full width left sidebar जैसे के side में आपको sidebar रखनी है left में या right में रखनी है आप यहाँ से according pages को उसकी layout को choose कर सकते हैं sidebar 1 रखनी है sidebar 2 रखनी है वो आप यहाँ से configure कर सकते हैं और इसके content के style को भी आप यहाँ से configure कर सकते हैं overall इसी तरीके से pages के साथ साथ आप अपने post या archive post या single pages वगरे के layout को भी configure कर पाएंगे अब सबसे important part यहाँ पर होता है कि आप अपने website के उपर सबसे पहले क्या show करना चाहते हैं यानि कि आपकी home page के उपर क्या दिखिएगा blogs आपकी है तो आपने recent articles शो करनी है या कोई custom page आप design कर रहे हैं उस page को आप अपने blog के उपर या अगर आपका कोई business website है तो home page के जैसे आपने कोई pages को create किया हुआ है उसे आप as a home page शो करना चाहते हैं वो आपने configure करना होता है तो इसके लिए आपको यहाँ home page settings के अंदर आनी है यहाँ पर अभी जैसे कि यह select है aesthetic page तो aesthetic page के अंदर यहाँ पर home page हमने already select किया हुआ है अब इसके अंदर माल लेज़े कि हमने services के pages को show करनी है जैसे कोई भी हमारी site के उपर आए तो सबसे पहले उसको service का ही page as a home page शो करेगा तो आपने यहाँ पर उस page को choose करनी होते है जैसे कि हम यहाँ पर service को choose कर लेते हैं तब कोई भी site open करेगा तो main page यही show करेगा ओके लेकिन अगर आपका blog है तो आपको यहाँ पर choose करनी होती है your latest post तो जो भी आप recent post publish करेंगे वो recent post यहाँ पर show करेगा लेकिन चाहे आपका blog हो या business website हो या e-commerce site हो आपको कोई custom pages show करनी है तो आपको यहाँ पर aesthetic page के option पर रखनी है then आपने उस page को select कर लेनी है तो यह सारे customization के features आपको wordpress customizer के अंदर मिलता है जिसके मदद से आप अपने website के overall customization को perform कर सकते हैं तो I hope कि इस video को मादिम से आपने समझ लिया होगा कि wordpress customize option के अंदर आपको क्या-क्या features मिलते हैं उन features के जरीए आप अपने website को किस तरीके से customize कर सकते हैं तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके जरूर बताएं वीडियो गर आपको informative लगी हो तो इसे like share जरू करें साथ अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe के साथ साथ notification को भी on कर लीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किस ने topic के साथ जय हिंद